लोहे को कोई नष्ट नहीं कर सकता, बस उसके जो जंग लगा रहता है लोहा में ना, वही जो है वो लोहा को नष्ट कर सकता है, वरना लोहा जो है वो उसको कोई नष्ट नहीं कर सकता इस धरती से। उसी तरह आदमी को भी कोई और नहीं बल्कि उसका अभिमान यानी घमंड और उसकी छोटी सोच ही जो है वो उसे नष्ट कर सकता है। तो आप सभी को पता होना चाहिए अभिमान करना भी क्यों है भाई। जब इस दुनिया में हम कुछ दिन के कठपुतली है तो घमंड किस बात का, एक दिन तो जाना ही है ना। तो जब तक रहेंगे तब तक अच्छा व्यवहार बना कर रहेंगे ताकि हमसे जो जुड़े लोग हैं उन पर भी कोई जो है उनसे भी लोग मेरे जाने के बाद अच्छे से बात करे, उनका देखभाल करे, अच्छे से मुझे याद करे मेरे जाने के बाद भी। क्लास को स्टार्ट करूंगा, बोलूंगा चैनल के ऊपर जो भी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा दीजिएगा ताकि हर एक क्लास का अपडेट मिलता रहे। और किसी भी एग्जाम का प्रैक्टिस सेट आप सभी success key98 का एप्लीकेशन डाउनलोड करने के बाद एप्लीकेशन के ऊपर हिंदी और इंग्लिश में भी आप जो है मॉक टेस्ट दे सकते हैं हर एक एग्जाम का, रेलवे, एसएससी और बैंक किसी का भी, ठीक है। और आज कवर करने वाले हैं हम सभी 15 फरवरी के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर कुछ इंपॉर्टेंट तथ्य के साथ। उसके पहले एक बार क्लास का टाइमिंग देख लो। और एक बात, आज शाम को जो 4 बजे क्लास होने वाला है ना संविधान के ऊपर, टॉप क्लास क्लास होगा, टॉप क्लास आपको क्लास मिलेगा आज। और साथ ही साथ ये भी बता दूं 200 प्लस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का पीडीएफ भी आप सभी को आज ही दिया जाएगा, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन का, संविधान का जो है वो आज लास्ट क्लास है। तो देखते हैं आज का पहला प्रश्न हमारे सामने क्या निकल कर आ रहा है। और पहला प्रश्न है, कोरोना वायरस का नया नाम क्या है जो विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी WHO के द्वारा दिया गया है? वो नाम क्या है? तो वो नाम है आपका कोविड-19, ऑप्शन नंबर आपका सी। तो कोरोना वायरस का नया नाम क्या दिया गया है WHO के द्वारा? तो कोविड-19। और एक बात आप सभी को मैंने बताया था, WHO जो है यानी विश्व स्वास्थ्य संगठन जो है कोरोना वायरस से लड़ने के लिए 675 मिलियन डॉलर राशि जो है वो देगा। आप सभी को पता है ना, मैंने बताया था सुबह 4:30 बजे वाले ही क्लास में। अगला प्रश्न हमारे सामने है, सार्वजनिक उद्यम सर्वेक्षण 2018-19 में किस कंपनी को सबसे अधिक लाभदायक सार्वजनिक उपक्रम के रूप में नामित किया गया है? सबसे प्रॉफिटेबल कंपनी कौन सा है 2018 और 19 सर्वे के अनुसार? तो वो कंपनी है आपका ONGC।
ठीक है, और ONGC के डायरेक्टर कौन है? तो ONGC के डायरेक्टर जो है उनका नाम है राजेश कुमार श्रीवास्तव। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, RBI ने 13 फरवरी को अनाउंसमेंट किया है, एक नोटिफिकेशन डाला है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने कि एक रुपए का नया करेंसी जो है, नया नोट जो है उस पर किसका साइन रहेगा और एक नया नोट जो है वो जारी किया जाएगा। तो 1 रुपए के ऊपर जो है एक नया नोट जो है वो जारी किया जाएगा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा और उसके ऊपर वित्त सचिव का जो है वो साइन रहेगा। और वित्त सचिव कौन है? अभी अतानु चक्रवर्ती। हालांकि आप इसके पहले जितने भी 1 रुपए के नोट देखेंगे ना, उसके ऊपर आपको अतानु चक्रवर्ती के साइन नहीं मिलेंगे। और आप सभी को पता है 1 रुपए के नोट के ऊपर वित्त सचिव का साइन होता है। अब RBI ने बोला है अब नया नोट जो है वो जारी किया जाएगा और उस नोट पर 1 रुपए पर फाइनेंस सेक्रेटरी यानी वित्त सचिव का जो है वो साइन रहेगा, हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही। और एक बात, क्वेश्चन ये भी बनता है एग्जाम में कभी कभार, 1 रुपए के ऊपर किसका साइन होता है, तो आप क्या बोलोगे? वित्त सचिव यानी फाइनेंस सेक्रेटरी। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, हाल ही में किसने शरणार्थी अभियान के साथ कदम यानी स्टेप विथ रिफ्यूजी कैंपेन जो है अभियान जो है वो शुरू किया है? तो ये शुरू किया गया है आपका UNHCR के द्वारा। ठीक है, और इसका फुल फॉर्म क्या है? United Nation High Commissioner for Refugee. और इसके चेयरपर्सन कौन है? तो इनके चेयरपर्सन है आपका फिलिपो ग्रांडी। और इसका UNHCR का हेडक्वार्टर कहां पर है? तो वो है आपका जेनेवा, जो पड़ता है स्विट्जरलैंड में। अगला प्रश्न हमारे सामने है, भूजल स्तर में सुधार के लिए किस राज्य ने भूजल अधिनियम 2020 को मंजूरी दे दी है? और ये करने वाला है आपका उत्तर प्रदेश, ऑप्शन नंबर आपका डी। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और एक बात, अगर कोई पानी गंदा करता है ना वहां के नागरिक, तो पानी को गंदा करने की कोशिश करते हैं तो उनको उनके ऊपर जुर्माना भी लगाया जाएगा। सरकार का कहना है जितने भी ग्राउंड वाटर जो जल है ना उनको पूरा इंप्रूव किया जाए, साफ सुथरा। अगर कोई पानी को गंदा करता है तो उनके ऊपर जुर्माना भी लगाया जाएगा। और एक बात, अगर मैं बात करूं उत्तर प्रदेश के सीएम कौन है, तो योगी आदित्यनाथ, राजधानी लखनऊ, और राज्यपाल कौन है? आनंदीबेन पटेल। अगला प्रश्न हमारे सामने है, 7 मार्च 2020 को कौन सा भारतीय हिल स्टेशन राष्ट्रीय शीतकालीन खेलों की मेजबानी करेगा? Which Indian hill station will host the national winter game from March 7, 2020? और वो हिल स्टेशन कौन सा है? गुलमर्ग, जो कहां पड़ता है? जो पड़ता है आपका जम्मू एंड कश्मीर में। और जम्मू एंड कश्मीर के उपराज्यपाल का नाम क्या है? गिरीश चंद्र मुर्मू। ठीक है, गिरीश चंद्र मुर्मू जो है वहां के उपराज्यपाल है जम्मू एंड कश्मीर के। अगला प्रश्न हमारे सामने है, और एक बात, एक लाइक आप कम से कम जरूर करिएगा अगर क्लास आपको अच्छा लगता है डेली सुबह 4:30 बजे वाला। तो प्रवासी भारतीय केंद्र का नाम बदलकर किस मंत्री के नाम पर रखा गया है? आप ये भी बोल सकते हो प्रवासी भारतीय केंद्र का जो नाम है वो चेंज कर दिया गया है और नया नाम रखा गया है सुषमा स्वराज भवन। यानी किसके नाम पर रखा गया है? तो जो हमारे वित्त मंत्री थी, इससे पहले वित्त मंत्री बोल रहा हूं, हमारे विदेश मंत्री सुषमा स्वराज जी, उनके नाम पर जो है वो रखा गया है। यानी प्रवासी भारतीय केंद्र का नाम चेंज कर कर अब रखा गया है सुषमा स्वराज भवन। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किस सैन्य इकाई को राष्ट्रपति रंग प्रदान किया है? आपको बताना है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला। और वो सैन्य इकाई कौन सा है? तो INS Shivaji, option number E। और एक इंफॉर्मेशन आप सभी को मैं दे दूं, जितने भी इंडिया में सैन्य इकाई है ना, उनको सबसे ज्यादा अगर उनको अवार्ड देना है या उनको पुरस्कार देना है तो सबसे जो हाईएस्ट ऑनर होता है, जो सबसे हाईएस्ट ऑनर होता है वो राष्ट्रपति रंग ही होता है। और ये सबसे हाईएस्ट ऑनर दिया गया है किसको इस बार? तो INS Shivaji को। ये एक जहाज है, याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहां पर लिखा गया है ड्राइंग में, मैंने आपको क्लियर समझाया है, president colour award ceremony to INS Shivaji. ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस राज्य सरकार ने सरकारी कर्मचारियों के लिए 5 दिन का सप्ताह जो है वो घोषित किया है? यानी अब वहां के जो सरकारी कर्मचारी है वो बस हफ्ते में 5 दिन काम करेंगे। ऐसा करने वाला कौन सा सरकार है? तो महाराष्ट्र। महाराष्ट्र के सीएम उद्धव ठाकरे। कल मैंने आपको गलती बताया था, हड़बड़ी में गड़बड़ी। कैपिटल मुंबई और राज्यपाल कौन है? भगत सिंह कोश्यारी। अगला प्रश्न हमारे सामने है और ये क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने अंगन फोआ हब्बा कार्यक्रम शुरू किया है? ये प्रोग्राम स्टार्ट करने वाले कहां के मुख्यमंत्री है? तो वो है आपके मणिपुर के। ठीक है, और ये है क्या, यहां पर 260 करोड़ रुपए खर्चे किए जाएंगे इस अभियान, इस प्रोग्राम के लिए, इस कार्यक्रम के लिए। जितने भी सिंचाई विभाग है ना, उसके ऊपर काम किया जाएगा पानी वगैरह को लेकर पूरे अच्छे तरह से, ताकि किसान वगैरह को पानी बहुत अच्छे से मिल सके। ठीक है, और एक बात, आपका आज का पहला प्रश्न ये है, कि मणिपुर के राज्यपाल, मुख्यमंत्री और वहां का राजधानी, ये तीन चीज आप सभी को कमेंट कर कर बताना है। यह आपका आज का पहला प्रश्न है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, विश्व रेडियो दिवस हर साल कब मनाया जाता है? और वर्ल्ड रेडियो डे हम सभी मनाते हैं 13 फरवरी को, यानी ऑप्शन नंबर आपका सी। अगला प्रश्न हमारे सामने, भारत में राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? और यह भी मनाया जाता है आपका 13 फरवरी को। क्यों मनाया जाता है नेशनल वोमेन डे? क्योंकि सरोजनी नायडू का जन्मदिन हुआ था इसी दिन 13 फरवरी को, और उनके जन्मदिन के अवसर पर हम जो है नेशनल वोमेन डे मनाते हैं, यानी राष्ट्रीय महिला दिवस। यह उनका 141वां जन्म दिवस था, 141, ये भी याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारे सामने है, विश्व के सबसे बुजुर्ग व्यक्ति का नाम बताना है जिसे आधिकारिक तौर पर 12 फरवरी 2020 को गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड द्वारा सबसे पुराना जीवित व्यक्ति के रूप में पुष्टि की गई है, और उनका नाम क्या है? यह भी क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। और उनका नाम क्या है? चितेसु वतनबे, ऑप्शन नंबर आपका ए। और ये जापान के हैं और इनका उम्र कितना है? 112 साल 344 दिन, ठीक है ना। चलो, तो ये थे आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 15 फरवरी का। इसका पूरा का पूरा पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा। अगर टेलीग्राम पर आप जुड़े हुए हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। सो मेरे जितने भी भाई बहन हैं सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। आपका दिन बहुत अच्छा हो और अपने साथ साथ अपने मम्मी और पापा दोनों आदमी का ख्याल रखिएगा, ठीक है ना। चलिए।